KALICHARAN Hindi movie समीक्षा। KALICHARAN 1976 की भारतीय हिंदी action THRILLER जो SUBHASH Ghai द्वारा निर्देशित है, जिसमें Shatrughan Sinha, Reena Roy, Premnath, Ajith और DANNY ने अभिनय किया है। film box office hit रही। यह film SUBHASH Ghai के निर्देशन में बनी पहली film थी और इसमें Shatrughan Sinha और REENA Roy जैसे सितारों की सफल भूमिका थी। दीनदयाल की छवि एक ईमानदार, अमीर और साफ दिल वाले व्यक्ति के रूप में है। हालांकि यह एक दिखावा है क्योंकि वह एक पूर्ण खलनायक है जिसे अपराध की दुनिया में लायन के नाम से जाना जाता है। वह वह व्यक्ति है जिसके तहत कालाबाजारी, तस्करी और डकैती फलती फूलती है। उसकी काली करतूतों का किसी को अंदाजा नहीं है, यहाँ तक कि उनके करीबी मित्र महानिरीक्षक पीएन खन्ना को भी नहीं। खन्ना शहर और राज्य की खराब स्थिति को लेकर काफी चिंतित हैं। वह सरकार से इंस्पेक्टर प्रभाकर को शहर में वापस लाने का अनुरोध करता है क्योंकि वह एक ईमानदार और निडर पुलिसकर्मी है। प्रभाकर शहर आता है और अपराधियों पर सख्ती से नकेल कसना शुरू कर देता है। प्रभाकर एक विधुर है जिसके दो बच्चे हैं। उनके अलावा आईजी खन्ना उन्हें अपने बेटे की तरह प्यार करते हैं और बच्चों को अपने पोते पोतियों की तरह मानते हैं। पर्याप्त छापे मारने के बाद प्रभाकर को पता चला कि दीनदयाल एक भ्रष्ट व्यक्ति और समाज के लिए एक राक्षस है। वह सबके सामने राज उगलने की योजना बनाता है, लेकिन दीनदयाल के आदमियों द्वारा उसे मार दिया जाता है। मरने से पहले वह अपराधी को पकड़ने के लिए पुलिस के लिए एक रहस्यमय सुराग छोड़ता है, लेकिन कोई भी यह नहीं समझ पाता कि सुराग क्या कहता है। खन्ना का दिल टूट गया है और वह जीवन से उम्मीद खो बैठा है। एक दोस्त की वजह से उसे पता चला कि जेल में एक खूंखार कैदी KALICHARAN है जो प्रभाकर जैसा दिखता है। खन्ना उससे मिलने जाता है, लेकिन उसे वह एक जानवर जैसा व्यक्ति लगता है। फिर भी अपराधियों का पता लगाने के प्रयास में वह उसे रिहा करवाता है और उसे एक हिल स्टेशन पर ले जाता है जहां वह उसे बदलने का प्रयास करता है, लेकिन KALICHARAN को तोड़ना कठिन है। हालांकि कुछ समय बाद प्रभाकर की बहन ही भगोड़े का दिल जीत लेती है।
KALICHARAN जेल में था क्योंकि उसने उन लोगों की हत्या कर दी थी जिन्होंने उसकी बहन के साथ बलात्कार किया था। वह अभी भी मुख्य अपराधी शेट्टी की तलाश में था, जो सर्कस में KALICHARAN के साथ एक साथी शूटर था, लेकिन एक आदमी की हत्या में अपनी प्रतिभा का उपयोग करना चाहता था। KALICHARAN खन्ना के साथ सुलह कर लेता है और धीरे-धीरे लेकिन लगातार एक पुलिस इंस्पेक्टर है। वह सपना का दिल जीतने में कामयाब हो जाता है और प्रभाकर के बच्चे भी उसे अपने पिता के रूप में स्वीकार कर लेते हैं। वह प्रभाकर की हत्या के पीछे की सच्चाई का पता लगाता है और दीनदयाल को कानून के शिकंजे में लाता है। इस प्रक्रिया में वह शाका जैसे दोस्तों को जीतने और अपने पुराने दुश्मन शेट्टी को खत्म करने में कामयाब होता है।